बिहार में धंड का असर 18 दिसंबर से बढ़ सकता है इस दोरान नियूंतम तापमान में भारे गिरावट दर्च किये जाने की उम्मीद है पटना स्थित मौसम विज्यान केंद्र के मौसम विज्यानिक आनंद शंकर ने पूर्वा नुमान जताते हुए बताया कि इस दोरान बिहार के कई जिलों का तापमान 60 डिगरी तक रहने की संभावना होगी उन्होंने बताया कि अगले 72 घंटे तक बिहार के लोगों को घने कोहरे से राहत मिलेगी लेकिन इस दोरान ठंड बरकरार रहेगी मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में हलकी बारिश को लेकर भी पूर्वा नुमान जताया है मौसम विभाग के मताबिक बिहार के कई हिस्सों में ये बारिश 15 दिसंबर और 16 दिसंबर को हो सकती है बारिश का कारण पश्चिमी विक्षोब का सक्रिय होना बताया जा रहा है बिहार में फिलहाल लोगों को ठंड से अधिक कोहरे के कारण परिशानी हो रही है दिन का तापमान जहां समान रह रहा है वहीं रात का तापमान गिर जा रहा है बिहार के लगभग सभी जिलों में कोहरे का असर दिख रहा है और इसका असर ट्राफिक विवस्ता पर भी दिख रहा है राजधानी पटना में रवीवार को सुभा से ही कोहरा चाया है सड़क पर विजिबिलिटी शुन्य है धूप नहीं निकलने से कपकपी का असर है पिछले दो दिनों से पटना समेथ बिहार के अन्य शहरों में यही हाल है कोहरे के कारण गाडियों के हेडलाइस जलाकर चलाने को मजबूर है